नोएडा की दोनों गगनचुंबी इमारत कल दोपहर ढाई बजे जमींदोज हो जाएंगी। भ्रष्टाचार की मिसाल बने इन दोनों टावरों को कल सैंतीस सौ किलो विस्फोटक की मदद से जो है गिराया जा रहा है और ये अपने आप में एक ऐतिहासिक इवेंट जो है वो होने जा रहा है और इसी के गवाह बनने के लिए दूर दराज के लोग जो है वो इकट्ठा हो रहे हैं कि कल, और इनके मन में सवाल यही है कि किस तरीके से ब्लास्ट होगा और इसके खुद वो गवाह बनने के लिए यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। ये सारे रेजिडेंट जो है वो नोएडा की अलग अलग सोसाइटी के लोग हैं और यहाँ ट्विन टावर पे पहुंचे हुए हैं। क्या लग रहा है सर, कल क्या होगा?
आई थिंक जो भी हो रहा है बहुत ही अच्छा हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन लिया है उसका मानना हो रहा है। अगर किसी ने गलत काम किया, किसी ने भी गलत कंस्ट्रक्शन की है, स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स हैं और उसको नीचे लाया जा रहा है और हिंदुस्तान में ये पहली बार हो रहा है, बहुत ही अच्छी चीज़ है। पर सिर्फ इतनी बात है कि जो साथ के सोसाइटी में जो लोग हैं उनका पूरा ख्याल रखा जाए। हम सिर्फ यही गुजारिश करेंगे, जो कि मेरे को हमको पता है कि नोएडा अथॉरिटी के लोग और police and everybody is working very hard to take care of all any eventualities also. So uh, I think uh, a wise decision has been taken uh, by the authority.
Sir अपना नाम बता दें और क्या लग रहा है कल, क्या आपके जहन में क्या आ रहा है, कितनी जो आसपास के लोग हैं उनकी सुरक्षा को लेकर के?
मेरा नाम विजय कुमार चुग है, मैं ग्रैंड ओमेक्स में रहता हूँ, यहाँ से छः सात सौ मीटर दूर है। हमें अपनी सोसाइटी में भी यहाँ का डर लगा हुआ है। हमारी सोसाइटी से जो बुजुर्ग लोग हैं, कमज़ोर हैं, बीमार हैं, वो भी आज की डेट में आठ दस परिवार वहाँ से शिफ्ट हो गए हैं। इतनी दूर तक का डर है। लेकिन ये डर का माहौल बनाया किसने? बिल्डर ने और प्रशासन ने। प्रशासन की बिना मिली भगत के तो ये काम हो नहीं सकता कि जो नौ मंजिल बिल्डिंग पास हो और चालीस मंजिल बन जाए। और जितने भी लोगों ने इसमें फ्लैट बुक कराया था, अपनी आयु, अपनी उम्र बैंक में गिरवी रख के उसका लोन लिया था, उसकी किस्तें भर रहे हैं, उनकी बीस बीस साल की उम्र बेकार हो गई। उनके दिलों से पूछो कि जो प्रशासन ने और बिल्डर ने मिलकर के गलत काम किया है, इसको जनता पैसे देने वाली ही जानती है, उसके जिगर पे क्या गुजरेगा। तो ये बहुत बड़ी समस्या है।
पोल्यूशन की जो पोल्यूशन की जो समस्या आ रही है सर, गलती किसी और की, बिल्डर की, आप बता रहे हैं प्रशासन की, लेकिन भुगतना तो आम जनता को पड़ रहा है, आपको पड़ रहा है और बाकी के जो लोग हैं यहाँ इस इस क्षेत्र में जो लोग रहते हैं उनको भुगतना पड़ रहा है।
बिल्कुल, मैं यही तो बोल रहा हूँ, उनको वो भुगत रहे हैं तो उन्होंने क्या खता की है? अभी पैसे इकट्ठे करके अपने आप से मुकदमा लड़ा, सुप्रीम कोर्ट में दस साल उन्होंने लगा दिए, तो वो अपनी ड्यूटी करें, मुकदमे लड़ें, लोन लें, उसका ब्याज दें, क्या क्या करेंगे। तो ये मेरा मतलब अब इस इस चीज़ का समाधान होना चाहिए कि प्रशासन में जो लोग मिल करके गलत काम पहले करवा देते हैं, फिर भुगतना पड़ता है जनता को, इसका इंतजाम होना चाहिए।
मैम मैम आप अपना नाम बता दें और क्या लग रहा है आपके जहन में, क्या आ रहा है कि कल क्या हो?
मेरा कहना ये है।
मिसेज आहूजा, ये जैसे बात कर रहे हैं आप सब सुन ही रहे हैं, बिल्कुल मैं इनसे सहमत हूँ, इनसे भी और इनसे भी। ये एक बहुत बड़ा, जैसे डॉक्टर साहब ने बोला है कि ये एक एग्जाम्पल सेट हो रहा है भ्रष्टाचार के अगेंस्ट, तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि आने वाले टाइम में बिल्डर्स को भी शायद थोड़ा सा हो सकता है कुछ ना कुछ डर तो महसूस होगा।
सुप्रीम कोर्ट ने बोला भी है बाकायदा कि ये सबक
होगा कि नहीं होगा ये आने वाला टाइम बताएगा, क्योंकि प्रशासन ने बीच में बहुत चीजें सब, सब उल्टा पुल्टा सब
क्या लग रहा है कि ये एक नजीर बन जाएगा पूरे देश के बिल्डरों के लिए?
होना तो चाहिए, पर कुछ नहीं कह सकते आप, ये तो आने वाला टाइम बताएगा ना कि कितना भ्रष्टाचार के खिलाफ सब कुछ ठीक होता है कि नहीं। और जो लोगों ने अपनी सारी जिंदगी लगा दी उनके लिए क्या हुआ है, उनके लिए गवर्नमेंट क्या करेगी? वो तो बार बार नहीं मकान बना सकते सब लोग, तो उनके लिए तो कुछ गवर्नमेंट के।
सर आप अपना नाम बता दें और आप जो है इसी आसपास के इलाके में रहते हैं, कल जब डिमोलिशन के बाद जो प्रदूषण आएगा उससे बचने के लिए आप लोग क्या उपाय कर रहे हैं?
देखिए साहब, हम भी नज़दीक में ही रहते हैं, कोई ज़्यादा दूर नहीं है, मगर ये जो गवर्नमेंट ने अभी कुछ किया है, जो लगाई हैं अपना शीट्स वगैरह लगाई हैं और लोगों को बोला कि एवैक्यूएट किया है, ये एक अच्छा कदम है, जिसके, जिससे ये है कि एटलीस्ट नज़दीक वाले जो लोग हैं वो उनको अफेक्ट नहीं होगा। पर पहली बात तो डेफिनेटली ये है कि ये इस चीज़ को पहले से क्यों नहीं रोका गया, क्यों इस स्टेज तक लेके आए हैं कि जाके अभी उसको डिमोलिशन करना है और लोगों की जो हार्ड अर्न मनी है वो स्टेक पे लगा दी गई है। ये बड़ी गलत बात है।
मैम आपका नाम आप बता दें और कल के दिन को लेकर के क्या है, क्या आपके जहन में है, आप यहाँ पर अभी देखने आई हैं, क्या गवाह बनेंगी कल के ऐतिहासिक इवेंट के लिए?
आ, मेरा नाम गीता भारद्वाज है और मैं पास ही के सेक्टर के आरडब्ल्यू की सेक्रेटरी हूँ। थोड़ा सा डर है हम लोगों को, एक तो थोड़ा साउंड को लेकर भी डर है कि वो साउंड बच्चे या हमारे सीनियर सिटीजन उसको झेल पाएंगे या नहीं झेल पाएंगे। आने वाले टाइम पे कहीं पता चले कि कानों की हमें दिक्कत है या कुछ बड़े सीनियर सिटीजन्स के लिए थोड़ा हार्ट का लेकर भी है कि थोड़ा सा उनको हार्ट की प्रॉब्लम्स रहती है, वो भी इस चीज़ को झेल पाएंगे नहीं झेल पाएंगे। पर एक, एक अच्छी बात ये हुई है कि जो बिल्डर्स रहे हैं जिन्होंने अपनी दबंगरी से इस तरह से इतना बड़ा ये रावण खड़ा किया और आम जनता ने एक अच्छे तरीके से उनको तमाचा मारा, तो वो एक अच्छा एक मैसेज भी आया है कि जो कोर्ट है उसने एक अच्छा फैसला दिया है कि इस तरह से दबंगरी और नहीं चलेगी आपकी। पर स्वास्थ्य को लेके है चिंता और हम लोगों ने काफ़ी अपने सोसाइटी में बोला है कि लोग जो घर के जो पर्दे हैं उसको गीला कर लेंगे ताकि धूल मिट्टी अंदर ना आए, जो धूल मिट्टी है वो वहीं की वहीं चिपक जाए, नीचे गीले लगा देंगे कपड़ा ताकि ना हो। थोड़ा साउंड को लेके भी थोड़ा बच्चों को बोला गया है कि कुछ गाने वाने लगा दें उनके कान पे ताकि ये वाला धमाका वो एकदम से आए तो वो उसको सहन कर सकें।
मतलब गलती किसी और की और जो भुगतना पड़ रहा है वो आसपास की सिर्फ इन दो सोसाइटी में रहने वाले परिवार ही नहीं बल्कि
किलोमीटर तक जाएगा सर, ये तीन किलोमीटर तक बोला गया कि तीन किलोमीटर तक इस धमाके का जाएगा शोर, क्योंकि आम उन्होंने, मैंने उनसे पूछा कि साउंड क्या रहेगा तो उन्होंने बोला कि एक आदमी जो झेल लेता है वो सौ तक का वॉल्यूम झेल लेता है, इसका साउंड उन्होंने बोला वन सिक्सटी, अगर वन सिक्सटी से भी ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली हमारे कान, हमारे किसी ने चीज़ को कुछ ना असर तो करेगा ना सर। तो हम अपने बच्चों को लेके, अपने बड़े सीनियर को लेकर, खुद को लेकर भी थोड़ा चिंतित ज़रूर हैं, पर प्रयास ये रहेगा कि सब कुछ अच्छे से हो जाए और बेस्ट ऑफ लक है हमारी तरफ से कि ये काम अच्छे से।
अपना नाम बता दें और क्या गवाह बनने आए हैं ऐतिहासिक इवेंट के?
देखिए, मैं यहाँ करीब तैतीस साल से नोएडा रहता हूँ। मैं भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ और मेरा नाम किरण पाल सिंह है। वैसे मेरा नेटिव पैलेस मथुरा है, परंतु ये जो है, ये आपने एक क्वेश्चन किया था कि करे कोई और भरे कोई। ये जो अड़ोस पड़ोस में रह रहे हैं लोग, उनके लिए एक भय का माहौल बिल्कुल। अभी मैं जेट कंपनी के ओनर यहाँ खड़े थे मिस्टर जिगर, उनकी सुन रहा था, तो जैसे किसी हॉस्पिटल में इमरजेंसी में वार्ड बॉय डॉक्टरों के लिए होता है हर पेशेंट, ऐसे उनके लिए काम है। परंतु जो जनता आसपास रह रही है, ये वास्तव में चिंता का विषय है। और हम फिर कहेंगे कि यहाँ के जो इंजीनियर हैं, जो लोग हैं, वो ये कह रहे हैं कुछ नहीं होगा, परंतु उनके लिए चिंता का विषय है। जैसे आपने हॉस्पिटल इमरजेंसी में देखा होगा कि उनको डॉक्टरों को लगता है कि हम मरीज का हर हर एक उसे बचाने की कोशिश करेंगे।
पॉल्यूशन को पॉल्यूशन को लेकर के भी जो प्रशासन है उनकी तरफ से बोला जा रहा है कि कोई साइंटिफिक डेटा नहीं है इसका कि कितना पोल्यूशन होगा, तो ऐसे में जब प्रशासन ही ऐसी बात कर रहा है तो प्रदूषण से कैसे बचेंगे? सितंबर और अक्टूबर में दिल्ली एनसीआर में वैसे ही इतना ज्यादा पोल्यूशन होता है, स्मॉग होता है पूरे एनवायरनमेंट में।
देखिए, जरा सा मैं बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मैं भारतीय किसान भानु का राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष किरणपाल सिंह, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जरा सा पॉल कहीं भी पराली जल जाए उसके लिए पॉल्यूशन के लिए कितने हंगामा कितने लोग करते हैं, और इस पॉल्यूशन को आसपास के लोग झेलेंगे। मैं भी यहीं रहता हूँ, तो उनके लिए कितना बड़ा इसकी इसकी किसी को नहीं जू रही है। कोई शासन प्रशासन अगर कहते खाली कर दीजिए, अरे भाई जिसने अपनी जीवन जिंदगी लगाई है मकान में, वो कहाँ जाए और क्या क्या छोड़ के जाए, क्या पता बिल्डिंग में नुकसान होगा नहीं होगा, क्या पता कब तक कितने घंटे ये पॉल्यूशन रहेगा, इसका जिम्मेदार कौन होगा आखिर? ये सब प्रशासन को देखना चाहिए। और मैं ये कहता हूँ, अगर इसके कारण कहीं भी नुकसान किसी जनहानि को होता है दूसरों को, तो उसकी जिम्मेदारी प्रशासन होगा और शासन होगा।
जी शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये हैं वो नोएडा के निवासी जो ट्विन टावर के ठीक बगल में तो नहीं रहते हैं लेकिन आसपास के क्षेत्र में रहते हैं और इन्हें अपने स्वास्थ्य की और अपने बच्चों के स्वास्थ्य की, अपने घर के जो बुजुर्ग हैं उनके स्वास्थ्य की चिंता जो है वो लगातार सता रही है। और इनका सवाल यही है कि आ, करे कोई और भुगते कोई। बिल्डर ने तो ये रावण जैसी इमारत जो है वो बना दी, लेकिन अब इसके बाद जब इसको गिराया जा रहा है तो इस गिराने के बाद जो ध्वनि प्रदूषण होगा, जो वायु प्रदूषण होगा, धूल का गुबार उठेगा, उससे निपटने के लिए कोई कंक्रीट जो तरीका है वो प्रशासन की तरफ से नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो यहाँ नोएडा के निवासियों के दिल में अभी भी बने हुए हैं, जिसका जवाब जो है वो आना बाकी है। सहयोगी अजीत चाकू के साथ अहमद बिलाल, एबीपी न्यूज़, नोएडा।